सूप्रभात मात्र दो मिनिट में अपनी चित्य को शांत करने के लिए और हर प्रकार की समश्या से निजात पाने के लिए ये सुन्दर सा अभ्यास करें अपने शरीर को एक दम शिथिल छोड़ें लंबी गहरी सांस लें अपने नेत्रों को बंद कर लें और इस सारे संसार को कर्म शेत्र समझ कर ड्रामा समझ कर हर आत्मा के पाट को हर आत्मा के कर्मों को उसका मिश्चित अभीने समझ कर हर किसी के लिए सोचें कि हर कोई निर्दोश है किसी का कोई दोश नहीं क्योंकि अगर कोई दुख दे रहा है तो वो भी निर्दोश है क्योंकि उसके जीवन में उसके अपने ही संसकारों के कारण उसके अपने मन के फिचारों के कारण उसका अपना ही मन अती दुखी और परिशान है इसके ये रहम भाव से उस आत्मा को शांती और प्रेम और शक्ति का सहयोग देते चलें और उसके लिए भी सोचें तुम्हारा भी कल्यान महसूस करें मुझ आत्मा के मस्तक से मेरे चहरे से परमतेचस्वी साथ रंगों की किरने उस आत्मा को तुख कस्त और उसके अशुत्य संसकारों से मुप्त कर रहें तुझे परमात्मा से मिली हुई संपूर पवित्ता की उर्चा अविनाशी एनरजी मुझ आत्मा के द्वारा उस आत्मा को मिल रहे और उसका परिवर्तन हो रहा है मात दो हुनकों अपने मन को शांत करने के लिए अपने इस शरीर को भूल जाए और महसूस करें कि आप सिर्फ जोती बिंदू आत्मा है और अपने आप को याद दिलाएं कि इस संसार की हर वस्तु किसी भी पल आपसे छूप सकती है आपसे दूर चा सकती है क्योंकि ये हर वस्तु आपको यूस करने के लिए मिली है आपके अतीत के कर्मों के अनुसार आप चाहें तो इन वस्तु का प्रियोग करके आगे के लिए भी सुक शांती और पुन्य की कमाई चमा कर सकते हैं इसलिए सुएम को सब प्रिकार के मोह से मुट कर दें ये शरीर मेरा नहीं ये वस्तु आप साधन मेरे नहीं ये वेश्व मेरा नहीं मैं सिर्फ सर्व शक्तिमान परमात्मा की संतान हूँ इस सारे संसार की सेवा करने वाली विश्व सेवा धर विश्व कल्यानकारी आत्मा हूँ इस संकल्प से सारे संसार को हर पर कल्यानकारी भावना से सबका भला हूँ सबका कल्यान हूँ इस अती शुप भावना से सबकी सेवा करते चलें तो आपका चित दू मिनित में ही शाथ हो पिरकुल शाथ ओम शाथ झाल